Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं, 13.6 का सिक्स्थ नंबर का क्वेश्चन। ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर भी आपको एकदम घुमा करके दिया गया है, लेकिन जब आप इसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझ जाओगे तो आप इसे सीधा सीधा सॉल्व कर लोगे। देखो यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि capacity of a close cylindrical vessel of height 1 metre is 15.4 litre, यानी कि एक सिलेंडर है हमारे पास, क्लोज सिलेंडर यानी पैक है पूरी तरीके से, उसकी हाइट 1 मीटर है और उस सिलेंडर की जो कैपेसिटी है अगर हम लीटर में देखें तो 15.4 लीटर है। क्लियर है इतना, यानी उसमें हम लोग 15.4 लीटर कुछ भी लिक्विड वगैरह उसमें पुट कर सकते हैं, भर सकते हैं। अब हमसे ये बोला जा रहा कि how many square metres of metal sheet would be needed to make it, यानी कि वहाँ पर अब अपन अगर उसको बनाना चाहें उस टाइप का सिलेंडर जिसका कैपेसिटी इतना हो और हाइट इतना हो, अगर इस साइज़ का अगर अपन एक वेसल बनाना चाहें तो उसके लिए अपने को कितना मेटल सीट का ज़रूरत पड़ेगा। तो अब सबसे पहला दिमाग में ये सवाल आना चाहिए कि यहाँ पर हमको निकालना क्या है, एक्चुअल में यहाँ पर हमको इसका वॉल्यूम निकालना है या फिर इसका टोटल Surface एरिया निकालना है। तो मैं एक एग्जांपल के लिए सिंपली इसको ले लेता हूँ। जैसे ये तो अभी खुला हुआ है ऊपर की तरफ से, लेकिन थोड़ी देर के लिए इमेजिन करो कि ये ऊपर भी पैक होगा, ठीक है। तो अगर मुझे इस टाइप का एक वेसल बनाना है, मान लो ये देखो सिलेंडर की तरह दिख रहा है, तो यही टाइप से हमको कुछ बताना पड़ेगा। तो सिलेंडर की तरह अगर इस टाइप से वेसल हमको बनाना है तो इधर भी मेटल का सीट लगेगा, यहाँ भी मेटल सीट लगेगा, नीचे भी क्लोज है तो नीचे साइड भी मेटल का सीट लगेगा और ऊपर भी क्लोज है तो ऊपर भी मेटल का सीट लगेगा। इसका मतलब अब कितना मेटल का सीट लगेगा ये जानने के लिए हमको यहाँ पर इसका टोटल Surface एरिया निकालना पड़ेगा, क्योंकि टोटल Surface एरिया ही साइड का कर्व Surface एरिया, नीचे वाला एरिया और ऊपर वाला एरिया, इसको ही टोटल Surface एरिया बोला जाता है। ये हमने पिछले वाले एक्सरसाइज में पढ़ा था सिलेंडर का। तो यही अगर अपन फाइंड कर लें तो हमको पता चल जाएगा कि वहाँ पर टोटल जो मेटल का सीट है वो कितना लगेगा इस टाइप के वेसल को बनाने के लिए। तो इसका मतलब हुआ कि हमको टोटल Surface एरिया निकालना है। अब टोटल Surface एरिया के अपने निकालने के लिए अपने को रेडियस की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि उसका फॉर्मूला भी हमारा वही टाइप से होता है, टू पाई आर फिर एच प्लस are, इस टाइप से होता है फॉर्मूला। तो वहाँ पर आर जो है रेडियस है, तो रेडियस यहाँ पर हमको देखो कहीं पे दिया नहीं हुआ है, तो हमको रेडियस निकालना पड़ेगा। अब वो रेडियस कैसे निकलेगा, तो यहाँ पर हमको कैपेसिटी दिया हुआ है ना, यानी कि समझ लो आप एक तरह से वॉल्यूम दिया हुआ है, क्योंकि कैपेसिटी और वॉल्यूम में हम लोग रिलेशन कर सकते हैं। हम जानते क्या है, पिछले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि 1 मीटर का क्यूब इक्वल टू 1000 लीटर होता है, तो वहाँ से हम लोग इसका वॉल्यूम निकाल लेंगे। वॉल्यूम पता चल जाएगा तो रेडियस पता चल जाएगा, रेडियस पता चलेगा तो हम लोग वहाँ पर फिर टोटल Surface एरिया निकाल लेंगे। तो कभी भी जब घुमा मतलब घुमा फिरा कर कोई भी क्वेश्चन देना तो सबसे पहले आप यही देखना कि एक्चुअल में वहाँ पर उसका हमको क्या फाइंड करना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले यही देखा कि टोटल Surface एरिया फाइंड करना है, जिसके लिए रेडियस की जरूरत है। तो आइए उस रेडियस को कैसे फाइंड करेंगे मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो सबसे पहले इस तरीके से लिख लो कि हाइट दिया हुआ है 1 मीटर, कैपेसिटी दिया हुआ है 15.4 लीटर। जैसा कि मैंने आपको बताया 1 मीटर का क्यूब इक्वल टू होता है हमारा 1000 लीटर, ठीक है। यानी कि वहाँ पर जो हमारा क्या हमारा जो क्या मिलेगा उसका वॉल्यूम निकलेगा, वो हमारा इस तरीके से निकलेगा कि अगर अपने को पता है वन मीटर का क्यूब वन थाउजेंड लीटर है और यहाँ पर अपने को लीटर में दिया हुआ है, तो जब हम लोग इसको इससे डिवाइड दे देंगे, यानी कि लीटर में देखो कैपेसिटी दिया हुआ है, तो जब हम लोग इसको वन थाउजेंड से डिवाइड दे देंगे तो आसानी से हमको उसका वॉल्यूम पता चल जाएगा। क्योंकि मैंने आपको पिछले वाले क्वेश्चन में ही समझाया था कि वहाँ पर अगर आपने को मीटर का क्यूब दिया हो और लीटर में निकालना रहे तो वन थाउजेंड से हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। उसी तरीके से अगर लीटर में दिया हुआ है और मीटर का क्यूब में निकालना है तो उसका उल्टा हो जाएगा, वन थाउजेंड से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लिखोगे वॉल्यूम, ठीक है, शो करके भी लिख सकते हो कि कैपेसिटी अगर इतना है तो हमारा वॉल्यूम कितना होगा। सिंपली फिफ्टीन पॉइंट फोर को हम लोग थाउजेंड से डिवाइड दे देंगे तो हमको इसका वॉल्यूम पता चल जाएगा और वॉल्यूम हमारा निकलेगा मीटर के क्यूब में, ठीक है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर यूनिट को कन्वर्ट कर दे रहे हैं। ये लीटर में था, ये भी नीचे लीटर, आपस में कैंसिल हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर अपन इसको डिवाइड करने से अच्छा है कि सिंपली देखो नीचे तीन जीरो है तो डेसिमल के बाद हम लोग क्या करेंगे, जानते हैं कि अगर मल्टीप्लाई होता है तो डेसिमल आगे चला जाता है, बाहर निकल जाता है, और अगर डिवाइड होता है तो डेसिमल और अंदर आ जाता है। तो हम लोग वही वाला काम करेंगे, शॉर्टकट ट्रिक अपनाएंगे। जैसे देखो यहाँ पर नीचे एक जीरो की वजह से पहले तो डेसिमल यहाँ पर आएगा, फिर दूसरे वाले जीरो की वजह से डेसिमल यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन एक और जीरो बचा हुआ है तो तीसरे वाले जीरो की वजह से डेसिमल एक डिजिट और अंदर जाना चाहिए, लेकिन हमारे पास तो अब डिजिट खत्म हो गया है, तो हम लोग इसको ऐसे लिखेंगे जीरो वन फाइव फोर लिख देंगे, क्योंकि हमारे पास ये यहाँ पर डेसिमल पहुंच गया था, लेकिन एक जीरो की वजह से डेसिमल और अंदर आना चाहिए, तो कोई डिजिट नहीं रहता है तो वहाँ पर जीरो लगा दिया जाता है। ये ये सब देखो बेसिक सी चीज़ें हैं, इसको मैंने आपको क्लास सिक्स में ही समझा रखा है। तो अब यहाँ पर हमारा डेसिमल इधर लग जाएगा और डेसिमल की इधर कुछ नहीं है तो उधर भी एक जीरो लिख दिया जाता है। तो जब इसको आप डिवाइड दोगे तो इतना मीटर का क्यूब आपको क्या मिल गया, वॉल्यूम मिल गया, ठीक है। लेकिन अब हम लोग यहाँ पर देखो डेसिमल में जितना ज़्यादा सॉल्व करेंगे ना उतना ही ज़्यादा खुद कंफ्यूज होंगे। मैंने आपको बताया है ना कि जब कभी ज़्यादा डेसिमल में आ जाता है तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो डेसिमल में इसको सॉल्व करने से अच्छा है कि इसको आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दो और फ्रैक्शन में सॉल्व करो, क्योंकि यहाँ पर अब हमारे पास देखो इतना जब आ गया तो इसको अगर अपने को लिखना रहे, यानी फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखना रहे, तब मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, सिंपली वन हंड्रेड फिफ्टी फोर लिखूंगा और देखूंगा कि डेसिमल के बाद कितने डिजिट हैं, तो डेसिमल के बाद वन टू थ्री फोर डिजिट है, यानी नीचे अपन फोर जीरो वाला नंबर यानी टेन थाउजेंड लिख देंगे। तो इतना मीटर का क्यूब ये फ्रैक्शनल फॉर्म में हो गया, ये डेसिमल फॉर्म था, ये इसका फ्रैक्शनल फॉर्म है, ठीक है। अभी देखो इसका जरूरत कहाँ पर पड़ेगा। अब हमने वॉल्यूम निकाल लिया कि वॉल्यूम इतना है, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, पाई आर स्क्वायर एच होता है। इसका मतलब हमको पाई आर स्क्वायर एच मिल गया, तो पाई आर स्क्वायर एच ही हमारे पास वन फिफ्टी फोर डिवाइड बाई में टेन थाउजेंड है, ठीक है, मीटर का क्यूब है तो मीटर का क्यूब बाद में लिखेंगे तो भी चलेगा। तो ये हम लोग को यहाँ से भी पाई आर स्क्वायर एच मिला हुआ है। हमको निकालना क्या है, रेडियस निकालना है। ये सब जितना भी काम धाम हो रहा है ये रेडियस के लिए हो रहा है, तो रेडियस निकालना है तो बाकी सबको इधर ट्रांसफर करना पड़ेगा। चलो जल्दी सबकी वैल्यू पुट कर लो। पाई की वैल्यू होती है twenty two by seven, R का स्क्वायर है तो उसको आर का स्क्वायर ही रहने देंगे क्योंकि उसका वैल्यू पता नहीं है। हाइट हमको वन मीटर दिया हुआ है, इक्वल के उस साइड में वन फिफ्टी फोर डिवाइड बाई में टेन थाउजेंड, ठीक है। अब यहाँ से हमको आर की वैल्यू चाहिए तो इन सभी को हम लोग इधर ट्रांसफर कर देंगे, तो आर स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा हमारा 154 डिवाइड बाई में 10,000, और ये जो हमारा 22 ऊपर में था इधर आकर के नीचे में 22 हो जाएगा, 7 नीचे वाला ऊपर चला जाएगा, और 1 को आप नीचे लिखो ऊपर लिखो बात एक ही है, क्योंकि 1 से मल्टीप्लाई होगा तो उतना ही आंसर आएगा। तो इसको आप यहाँ पर छोड़ दो। अब अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो मेरा दोनों 11 से कट हो रहा है, 11 टू जा 22, ऊपर में 11 वन जा 11 हो गया, 15 में से 11 कट हुआ बचा 4, वो आगे जाकर इसको 44 बना देगा, तो 11 फोर जा 44 हो जाएगा। अभी भी मेरा 2 से कट हो रहा है तो 2 से कट कर लेते हैं, 2 वन जा 2, 2 सेवन जा हो जाएगा हमारा 14। अब देखो यहाँ पर आप दो काम कर सकते हो, या तो अब इसको आप सॉल्व करोगे, लंबा चौड़ा मल्टीप्लाई करोगे और अपना टाइम वेस्ट करोगे। दूसरा क्या है कि आप इसको शॉर्टकट तरीके से बनाओ। हम लोग जानते हैं यहाँ पर आर का स्क्वायर आ गया, तो जब हम लोग स्क्वायर को उधर ट्रांसफर करेंगे तो ये रूट में आ जाएगा, और रूट से निकलने के लिए वहाँ पर नंबर्स का पेयर होना चाहिए। तो हम लोग के पास देखो पहले ही से पेयर बना हुआ है, सेवन मल्टीप्लाई सेवन एक पेयर बना हुआ है, बस नीचे वाले को हम लोग को पेयर के टर्म पे करना है। तो कैसे करेंगे वो देखो, आर इक्वल टू आप इसको लिखो रूट के अंदर सेवन मल्टीप्लाई सेवन जो कि ऊपर में हमारे पास है, नीचे देखो हमारे पास कितना है टेन थाउजेंड है, तो टेन थाउजेंड को मैं हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड कर सकता हूँ, क्योंकि हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड टेन थाउजेंड ही होगा हमारा, दो जीरो दो जीरो मिलकर चार जीरो हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप इसको हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दो, इससे फ़ायदा क्या हुआ कि इसका भी पेयर बन गया और इसका भी पेयर बन गया। तो आर इक्वल टू हमारा देखो ऊपर से सेवन निकल जाएगा और नीचे हमारा हंड्रेड निकल गया, तो आर इतना निकल गया। अब इसको आप चाहो तो डेसिमल के फॉर्म में फिर लिख सकते हो, अगर नहीं भी लिखो तो भी चले। और ये हमारा क्या निकलेगा, देखो मीटर में हमारा यूनिट चल रहा था तो ये हमारा मीटर में निकलेगा, रेडियस हमेशा मीटर में होता है, स्क्वायर वगैरह में तो होता नहीं है। तो इतना मीटर हमारा रेडियस निकल गया। या फिर अगर इसको आप डेसिमल में लिखना चाहो तो देखो फिर वही चीज़ होगा, एक जीरो की वजह से डेसिमल यहाँ पर लग गया, दूसरा भी जीरो हमारे पास है तो डेसिमल के लिए एक और डिजिट चाहिए, तो हम इसको जीरो सेवन बना देंगे और फिर यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे। डेसिमल की इधर कुछ नहीं है तो एक और जीरो लगा दो, तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन मीटर जो होगा इसका रेडियस निकल गया इस तरीके से। लेकिन अभी भी हमारे पास ये जो फ्रैक्शन वाला है ना, इसी से काम करेंगे अपन। देखो कैसे करना है आपको। अब देखो रेडियस मिल गया, हमको पता है कि उसमें कितना सीट लगेगा, इसके लिए हमको टोटल Surface Area निकालना है। तो total surface area of cylinder equal to होता है हमारा two pi R H plus R, R plus H भी इसी को बोला जाता है, एच प्लस आर भी लिखते हैं। तो अब यहाँ पर इसी फॉर्मूला में हम लोग सभी वैल्यूज़ को पुट करेंगे और टोटल Surface Area निकाल लेंगे। तो ये हो गया हमारा टू मल्टीप्लाई में पाई की जगह में ट्वेंटी टू बाई सेवन कर दो। देखो आर का वैल्यू हम लोग डेसिमल में अगर लिखेंगे तो यहाँ पर फिर कट करने में दिक्कत होगा, कट तो हो जाएगा लेकिन वही डेसिमल में आएगा। इससे अच्छा हम लोग इसका ये वाला फ्रैक्शन वाला वैल्यू डाल देते हैं। तो ये बन गया हमारा सेवन बाई में हंड्रेड, फिर ब्रैकेट के अंदर एच हमारे पास हाइट वन मीटर दिया हुआ है, प्लस में आर के जगह में आप फिर वही दोनों में से कोई भी वैल्यू पुट कर सकते हो, तो फिर मैं वही सेवन बाई हंड्रेड ही कर देता हूँ, ठीक है। और ये भी हमारा मीटर में है, ये भी मीटर में, सॉरी ये नहीं, ये वाला टू पाई आर, एक सेकंड रुको ना, हमारा टोटल Surface Area निकल रहा है ना, तो ये मीटर में होगा और अंदर दोनों जब हम लोग ऐड करेंगे तो मीटर में निकलेगा, फिर मीटर और मीटर का मल्टीप्लाई होगा तो मीटर का स्क्वायर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको इसको भी ध्यान रखना है, रटना नहीं है कि हम लोग अगर Surface Area निकाल रहे हैं तो मीटर का स्क्वायर होगा, वॉल्यूम निकाल रहे हैं तो मीटर का क्यूब होगा, ऐसे रटना नहीं है, आपको ये समझना है कि मीटर का स्क्वायर क्यों हो रहा है। तो देखो ये मीटर मेरा और ये दोनों मीटर मिलकर जब मल्टीप्लाई होंगे तो मीटर का स्क्वायर आएगा, ठीक है। अब जल्दी से इसको सॉल्व करो आप। तो सेवन से पहले तो मैं सेवन को उड़ा देता हूँ, यहाँ पर मेरा ऊपर में जितना है इसको रहने दो, ट्वेंटी टू का टू से मल्टीप्लाई करके फोर्टी फोर बना लेंगे। नीचे में हंड्रेड है, देखो हंड्रेड को मैं इसलिए कट नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि बस उसमें क्या रहता है डेसिमल लगाना पड़ता है और कट कर दोगे तो लंबा चौड़ा बनाना पड़ेगा, इसलिए थोड़ी देर के लिए इसको रहने दो, देखते हैं आगे बनता है कि नहीं बनता। इसको शॉर्ट साइड में कर लेते हैं, ये शॉर्टकट तरीका हो जाएगा हमारा। हंड्रेड वन जो हंड्रेड और ऊपर सेवन को ऐड कर दो तो वन हंड्रेड सेवन डिवाइड बाई में हंड्रेड आ गया। अब इसको अगर मैं डेसिमल के फॉर्म में लिखना चाहूँ, डेसिमल के फॉर्म में लिख दूँ क्या, लिख ही देता हूँ, या फिर नहीं मत लिखो चलेगा। देखो ये जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो one hundred seven by hundred आ गया और बीच में कोई भी साइन नहीं, मल्टीप्लाई की साइन है, तो इसको ऐसे लिखो seven divide by one hundred sorry one hundred seven divide by में वन हंड्रेड। अब आप इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो और नीचे चार जीरो है तो चार क्या बोलते हैं चार डिजिट के बाद क्या करना है डेसिमल लगा देना। तो चलो जल्दी से मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, one hundred seven multiply forty four, four eight जा ट्वेंटी एट का एट कैरी हो जाएगा टू, वो उतर जाएगा, फिर फोर वन जा फोर हो जाएगा, फिर से वही हो जाएगा एट टू फोर, यहाँ पर ऐड कर दो, ये हो गया एट, टेन का जीरो कैरी हो गया वन, सिक्स और वन सेवन और ये फोर आ गया। तो ऊपर में हमारे पास फोर सेवन जीरो एट आ गया, नीचे में हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड यानी टेन थाउजेंड हो गया। अब नीचे में हमारे पास चूँकि चार जीरो है तो हम लोग इस ऊपर में फोर डिजिट के बाद डेसिमल लगा देंगे, तो यहाँ पर हमारे पास फोर सेवन जीरो एट है, यहाँ पर चार डिजिट पहले से है, बस वन टू थ्री फोर देखो है, यहाँ पर डेसिमल लगा दो, डेसिमल के इधर कुछ नहीं तो एक जीरो लगा दो, यानी इतना मीटर का स्क्वायर हमको क्या है वहाँ पर सीट लगेगा। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। मैंने जैसे शुरू में ही समझाया, बहुत ज़्यादा देखो वीडियो भी हमारे लेंथी हो जा रहा है, तो अगर अब आपको कहीं पर भी कुछ भी डाउट हो तो आप मुझसे इंस्टाग्राम के थ्रू पूछ सकते हैं। अच्छा एक सेकंड रुको, हम लोग एक बार ना थोड़ा सा इसका क्विक रीजन जल्दी से कर लेते हैं ताकि अगर कुछ भी डाउट हो तो वो क्लियर ही हो जाए अच्छे से, क्योंकि थोड़ा लंबा वीडियो बन गया है ना, तो हो सकता है कुछ बच्चे पीछे वाले भूल गए हों, तो उसको मैं जल्दी से आपको रिवाइज करा देता हूँ। क्विक रीजन बोलते हैं इसको। यहाँ पर हमको देखो क्या क्या दिया हुआ था, हाइट दिया हुआ था सिलेंडर का और कैपेसिटी दिया हुआ है। हमसे ये बोला गया है कि जो हमारा सिलेंडर है उसको बनाने में कितना वहाँ पर आ, सीट लगेगा, तो सीट जो है ऊपर भी लगेगा नीचे भी लगेगा क्योंकि वो क्लोज सिलेंडर है, साफ साफ क्वेश्चन में बोला गया था, और साइड में तो लगबे करेगा। तो टोटल यहाँ पर हमको इसका Surface एरिया निकालना है और टोटल Surface एरिया का फॉर्मूला होता है हमारा two pi R H plus R, ये फॉर्मूला है। और ये फॉर्मूला में अगर अपने को ये वैल्यू निकालना है तो आर की वैल्यू जरूरत पड़ेगी अपने को, और आर तो दिया नहीं हुआ है, एच तो दे दिया है लेकिन आर नहीं दिया हुआ है। तो आर निकालने के लिए सबसे पहले अपन देखेंगे कैपेसिटी दिया हुआ है तो वहाँ से हम लोग वॉल्यूम निकालेंगे, क्योंकि कैपेसिटी और वॉल्यूम में एक छोटा सा रिलेशन यही है कि वन मीटर का cube equal to one thousand litre होता है। तो कैपेसिटी हमको लीटर में दिया था तो वहाँ से हम लोग वॉल्यूम निकाल लेंगे zero point one five zero one five four metre का क्यूब। लेकिन चूंकि ये डेसिमल बन गया है और हम लोग जानते हैं कि क्वेश्चन को ज़्यादा टफ नहीं बनाने का, उसको ईजी करने का, तो ईजी करने के लिए हमने क्या किया, इस डेसिमल वाले फॉर्म को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया।
फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके फिर हमने फॉर्मूला लगाया, वही वॉल्यूम वाला हमारा, तो वहाँ से अपने को आर की वैल्यू मिल गई। और यहाँ पर भी हमने पूरा पूरा कोशिश किया कि हमको डेसिमल वगैरह में ना जाना पड़े, डायरेक्ट आंसर आ जाए। तो देखो कितना आसानी से यहाँ हमारा सेवन मल्टीप्लाई सेवन ऊपर अपने आप बन गया और नीचे हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड हो गया। तो यहाँ से सेवन बाई हंड्रेड हमारा आर का वैल्यू निकल गया। जब आर निकल गया हमारे पास तो उसको हम लोग को सिंपली पुट करना था इस वाले फॉर्मूला में, जो कि हमारा टोटल Surface Area सिलेंडर का। तो बस इस फॉर्मूला में पुट कर दो आप आर की वैल्यू और आपका आंसर निकल जाएगा four seven zero eight divide by ten thousand, और उसको डेसिमल में निकालोगे तो इतना निकल जाएगा। और यहाँ पर ये मीटर का स्क्वायर में निकलेगा क्योंकि हम लोग टोटल Surface Area निकाल रहे हैं। तो बस इतना मीटर का स्क्वायर ही उसका टोटल Surface Area है, और जितना टोटल Surface Area है उतना ही उसमें सीट लगेगा, मेटल का सीट उसको बनाने के लिए। अब एकदम कंप्लीट क्लियर हो गया। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए bye bye, tata, see you again.